हिमाचल सरकार ने स्कूल खोलने के आदेश तो दे दिए, लेकिन सोलन में अधिकांश स्कूल खाली रहे, जिससे साबित होता है कि विद्यार्थियों के परिजन किसी भी सूरत में अपने बच्चों को स्कूल भेजने को तैयार नहीं है। सोलन का बॉयज स्कूल, जहाँ बच्चों की संख्या करीबन 750 है, ये स्कूल भी आज खाली नजर आया। जब हमारी बात स्कूल के प्रधानाचार्य विपेंद्र काल्टा से हुई तो उन्होंने बताया कि स्कूल खोलने के लिए जो भी नियम सरकार ने उन्हें बताए हैं, वे उनका अनुसरण कर रहे हैं। विद्यार्थियों के परिजनों से भी संपर्क साधा जा रहा है और उन्हें स्कूल की व्यवस्थाओं और सुरक्षा प्रणाली से अवगत करवाया जा रहा है। स्कूल में पहुँचे अध्यापक सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए नजर आए, लेकिन जिस उद्देश्य से वे स्कूल आए थे, फिलहाल वे उद्देश्य अभी पूरा होता दिखाई नहीं दे रहा है। अधिक जानकारी देते हुए स्कूल के प्रधानाचार्य विपेंद्र काल्टा ने बताया कि उनके स्कूल में करीबन 750 विद्यार्थी हैं, जिनमें से अभी 450 विद्यार्थियों के परिजनों से ही संपर्क हो पाया है। उन्होंने बताया कि स्कूल का गेट केवल विद्यार्थियों के लिए समय पर खोला जाएगा। थर्मल स्क्रीनिंग से उसका तापमान देखकर ही उसे स्कूल में प्रवेश करने दिया जाएगा। प्रवेश के समय ही उसे कक्षा कहाँ लगाई जानी है, उसकी जानकारी भी दी जाएगी। उन्होंने कहा कि कोई भी विद्यार्थी बिना परिजन की मंजूरी के स्कूल में नहीं आने दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि किसी भी विद्यार्थी को स्कूल में आने के लिए बाध्य नहीं किया जा रहा है। स्कूल को दो बार सैनिटाइज किया जाएगा। इसके साथ साथ सोशल डिस्टेंसिंग को देखते हुए ही कक्षाएँ लगाई जाएँगी।
क्योंकि ये बड़ा स्कूल है, यहाँ सात सौ उनतालीस बच्चे हमारे पास है। अभी तक जो हमारे कॉन्टैक्ट टीचर पेरेंट्स से हुए हैं डायरेक्ट अध्यापकों के माध्यम से, वो साढ़े चार सौ के करीब पहुँच चुका है। अधिक उसमें से केवल सत्तर या अस्सी पेरेंट्स ऐसे हैं जो अपने बच्चे को भेजने के लिए तैयार है और उस पर भी वो पुनः विचार करेंगे। और क्योंकि इस स्कूल में जो बच्चे हैं वो डिफरेंट स्टेट्स के हैं, डिफरेंट हिमाचल की सभी जिलों से हैं, दूर दराज क्षेत्रों से हैं। अभिभावक को डर स्कूल से ज़्यादा शहर में जहाँ वो रहते हैं, किस परिस्थिति में उनकी अनुपस्थिति में वो रहेंगे, उसकी भी अधिक चिंता है। जहाँ तक सरकार का प्रश्न है, सरकार ने हमें स्पष्ट किया है कि आप बिना कंसेंट के किसी भी बच्चों को कक्षा के लिए बाध्य नहीं किया जा सकेगा। सावधानियों की तरफ से हमारा ऐसा होगा कि गेट हमारा बंद रहेगा। जो भी बच्चा गेट से आएगा, जिस भी ब्लॉक में उसने जाना है उस ब्लॉक के गेट पर हमारा पीएन रहेंगे और वो उनको सैनिटाइज करेंगे और इसके बाद उनका थर्मल स्कैनिंग भी लेंगे। और इसके लिए स्पष्ट कर दिया है कि बच्चों को एस एम एस एम एस के माध्यम से हमने स्पष्ट कर दिया जाएगा कि उसका किस समय का पीरियड किस कमरे में लगेगा। सभी बच्चों को हर कमरे का पता है, सीधे वो अपने कमरों में जाएँगे। और इसके साथ साथ जो रूम्स है उसको भी स्मोक सिस्टम के माध्यम से हर दिन सुबह भी किया जाएगा और लंच के बाद भी सैनिटाइज किया जाएगा, क्योंकि बच्चे अरे परे घूमते हैं और किसी भी बच्चे को कैंपस से बाहर जाने की अनुमति तभी होगी जब उसके सभी पीरियड्स पूरे होंगे।